Hello friends, welcome back to my channel mothersglee. तो दोस्तों, जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द रहता है। कभी ये दर्द बहुत ज़्यादा होता है, कभी ऐसा होता है कि बहुत कम होता है, कभी आपका कंटिन्यूस रहता है दर्द, कभी ऐसा होता है कि अपने आप ठीक हो जाता है। तो कौन सा दर्द जो है नॉर्मल होता है और कौन से दर्द में हमें चिंता करने की ज़रूरत होती है और डॉक्टर को दिखाना चाहिए, तो आज इस वीडियो में हम इसी के ऊपर बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि pregnancy में पेट के निचले हिस्से में दर्द क्यों होता है, ऐसे क्या-क्या कारण होते हैं जिनसे ये पेट दर्द होता है। pregnancy में जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन होता है उसका लेवल काफ़ी बढ़ जाता है। तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की एक खासियत होती है कि वो जो है आपकी इंटेस्टाइनल मोटिलिटी को कम कर देता है। इंटेस्टाइनल मोटिलिटी मतलब जो आपकी आंतों में जब खाना पहुंचता है तो वो बहुत धीरे-धीरे से आगे बढ़ता है, जिसकी वजह से खाना काफ़ी देर तक आपकी आंतों में रहता है और जिसकी वजह से आपको गैस और एसिडिटी की समस्या बढ़ जाती है। इसी गैस और एसिडिटी की वजह से भी आपके पेट में दर्द होता है। दूसरा कारण होता है कि आपके यूट्रस में, मतलब आपके गर्भाशय में जब बच्चा होता है तो उसके लिए जो है ब्लड फ्लो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। आपके यूट्रस में ब्लड सप्लाई इंक्रीज़ हो जाती है, जिसकी वजह से वहाँ का प्रेशर बढ़ जाता है और इसीलिए आपको हल्का दर्द महसूस होता है। तीसरा कारण हो सकता है एक्टोपिक pregnancy का। तो फ्रेंड्स, एक्टोपिक pregnancy में क्या होता है, जो एम्ब्रियो होता है वो यूट्रस की लाइनिंग में ना चिपक कर आपकी फेलोपियन ट्यूब्स में ही रह जाता है। आपके अंदर जो है दो फेलोपियन ट्यूब्स होती हैं जो जाके सीधा यूट्रस में जाती हैं। तो यूट्रस में एम्ब्रियो ग्रो करता है और आपका बच्चा बड़ा होता है। लेकिन एक्टोपिक pregnancy में क्या होता है, किसी भी एक फेलोपियन ट्यूब्स में या तो लेफ़्ट में या राइट में जो है एम्ब्रियो वहीं अटक जाता है और वहीं जो है ग्रो करने लगता है। लेकिन ये pregnancy ज़्यादा दिनों तक नहीं रहती है, क्योंकि अगर बच्चा वहीं पे ग्रो होने लगेगा तो फेलोपियन ट्यूब्स जो है बड़ी नहीं हो सकती है, स्ट्रेच नहीं हो सकती है यूट्रस की तरह, और वो आगे जाके रप्चर हो सकती है, जिसकी वजह से माँ की सेहत को हानि पहुँच सकती है और इसमें डेथ भी हो सकती है। इस केस में एक्टोपिक pregnancy में भी आपको पेन फील होता है, कंटिन्यूस पेन होता है और ये पेन जो है काफ़ी सीवियर होता है।
तो फ्रेंड्स, चौथा कारण होता है मिसकैरेज का। अगर आपका मिसकैरेज होने वाला हो या आपकी थ्रेटेंड pregnancy हो तो उस केस में भी आपको पेन फील होता है और इसमें जो है पेन के साथ साथ आपको ब्लीडिंग भी होती है। इसमें भी पेन सीवियर होता है और कंटिन्यूस रहता है। लेकिन अगर आप समय रहते ही डॉक्टर के पास चले जाएं और उनको दिखा दें तो इस केस में जो है डॉक्टर कई केसेस में जो है pregnancy को मैनेज कर पाते हैं और आपकी pregnancy भी कंटिन्यू रहती है और आप एक हेल्दी बच्चे को जन्म दे सकते हैं। पांचवा कारण आता है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का। अगर आपको यूटीआई है, अगर आपके इन्फेक्शन है तो भी आपके पेट में दर्द रहता है और पेन के साथ साथ आपको फीवर होगा, नीचे आपको जलन महसूस होगी, ब्लीडिंग भी आ सकती है। इस केस में आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत होती है और ये कंडीशन भी ठीक हो सकती है। एक कारण हो सकता है आपके बेबी बम्प का बढ़ना। जैसे जैसे आपकी pregnancy बढ़ती है आपका बेबी बम्प भी बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से यूट्रस के चारों तरफ की जो एब्डोमिनल मसल्स होती हैं, जो लिगामेंट्स होते हैं, वो भी खींचने लगते हैं। ये दर्द जो है आपके दोनों साइड महसूस होगा और ये दर्द जो है कभी आपको होगा, कभी अपने आप ही ठीक हो जाएगा। आप अगर थोड़ा रेस्ट करेंगे तो ठीक हो जाएगा या फिर से होने लगेगा। तो ये एक नॉर्मल दर्द होता है, इसमें आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप घर पर ही अपने हल्के फुल्के दर्द को मैनेज करना चाहती हैं तो आप क्या कर सकती हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, डेली थोड़ा-थोड़ा वॉक कीजिए। अगर आप चाय कॉफ़ी ये लेती हैं तो इसको बहुत ही कम कर दीजिए या बिल्कुल ही बंद कर दीजिए और थोड़ा रेस्ट कीजिए। ये सब टिप्स फॉलो करने से आपका पेन जो है मैनेज हो जाएगा। तो I hope दोस्तों आपको अब क्लियर हो गया होगा कि कौन सा दर्द नॉर्मल है और कौन से दर्द में घबराने की ज़रूरत है और हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। फिर भी आपको अगर किसी भी तरीके का कन्फ्यूज़न रहता है दर्द को लेके तो आप अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर भी आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.